जय हिंद दोस्तों, आज 21 अगस्त केंद्रीय कर्मी पेंशनर्स और सैनिक खबरों में सबसे पहले बात करेंगे। OROP-3 का इंतजार एक महीने और बढ़ा, टेबल फाइनल स्टेज पर आ चुकी हैं, इस पर बड़ी अपडेट है। Eighth Pay Commission में फिटमेंट फैक्टर 1.92 एक्सपर्ट का अनुमान है, इस पर बड़ी अपडेट है। और पूर्व सैनिक गार्ड की नेताजी ने नेताजी के पीए ने की पिटाई, आंदोलन की तैयारी। सेना का सर्वे 30% अग्निवीरों की कार्य क्षमता पुराने सैनिकों से अधिक है, इस पर बड़ी अपडेट है। और एजीआई बेनिफिट की एक लिस्ट जारी हुई है, जेसीओ ओआर ऑफिसर को 30 लाख तक का फायदा है, बेनिफिट उठाएँ। गोरखा रेजिमेंट में 15,000 सैनिकों की कमी, नेपाली भर्ती फिर शुरू होगी। और एक बड़ी अपडेट आई है, अब सहायक बड़ी सेना में रहकर बड़ी करते हैं, अब सिविल में भी बड़ी भर्ती होगी एक्स सर्विसमैन जो सेना में नौकरी करते हैं, इस पर बड़ी अपडेट है। सबसे पहले हम पहली खबर पर बात करते हैं। OROP-3 का इंतजार एक महीने और बढ़ गया है। एक खबर आई है, टाइम्स बुल की खबर है। Government announce OROP 3 more benefit for retired army person. 20 अगस्त 2024 की खबर है। OROP 3 रेडी हो चुकी है, लेकिन इंप्लीमेंट होने के लिए एक महीने का वक्त लगेगा। इसमें जो पूरी खबर है आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। वन रैंक वन पेंशन में गुड न्यूज भी है, रिटायर्ड सोल्जर के लिए वन रैंक वन पेंशन का फायदा ओआरओपी को का डिसीजन जल्द ही गवर्नमेंट डिसीजन को लागू करेगी। Under OROP now the retired soldier of the army will get equal pension for same rank same service period. Same service period है, सेम रैंक, उनको इक्वल एमएसपी दी जाएगी। इसमें सरकार ने इंप्लीमेंट करने के लिए डिसीजन ले लिया है और इंप्लीमेंट जल्द ही सरकार करेगी। इसमें लास्ट पॉइंट में कहा गया है preparation for OROP 3, the government had revised pension for the second time under OROP which called OROP 2। OROP 2 second time में दिया गया था। Now preparation for underway for OROP 3 under which soldier are expected to get more benefit. OROP 3 के बेनिफिट का प्रिपरेशन हो चुका है, पूरी तैयारी हो चुकी है। Benefit for OROP, the implementation of OROP has improved the standard for living soldier. जो ओआरओपी का बेनिफिट है सोल्जर का स्टैंडर्ड लिविंग के लिए, मोराल अप करने के लिए दिया जाता है। एक्सपेक्ट क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं OROP 3 कब तक मिल जाएगी, तो government has almost completed the calculation required for OROP 3। OROP 3 के कैलकुलेशन सरकार ने तैयार कर लिए हैं।
It's preparing to implement it soon, जल्द ही इसका इंप्लीमेंट किया जाएगा। It is expected by end of August, अगस्त के एंड तक इसकी घोषणा हो सकती है। Full details of OROP will be released and by September money will start coming into account, यानी कि सितंबर महीने में मनी आपके खाते में आ सकती है, पैसा खातों में आ सकता है। तो ये टाइम्स बुल की खबर है। इस पर एक मोहर और लग चुकी है इस खबर में, जब राष्ट्रीय सैनिक संगठन कर्नल टीपी त्यागी जी मिलने गए रक्षा मंत्री से, और ये मीटिंग जो हुई थी 20 तारीख को, 18 तारीख को हुई थी। उस समय इस मीटिंग में जो ये मीटिंग कंडक्ट कराई थी, जैन आचार्य लोकेश मुनि के कहने पर पूर्व सैनिकों संगठनों की मीटिंग हुई थी। राष्ट्रीय सैनिक संगठन ने रक्षा मंत्री से मिलकर अपनी समस्याओं को कहा और उनकी सरकार ने वन रैंक वन पेंशन दिया, इसके लिए उनका धन्यवाद कहा। लेकिन साथ में ये भी पूछ लिया कि सरकार वन रैंक वन पेंशन 1 जुलाई 2024 से जो लागू है OROP-3, इसको कब देगी? तो ये जानकारी मिली है कि सरकार ने इम्प्लीमेंटेशन के लिए जल्द ही अनाउंस करने की, घोषणा करने की कह दिया है। और सर, रक्षा मंत्री ने यह भी कहा कि इम्प्लीमेंट के लिए कैबिनेट की अप्रूव भी मिल चुकी है, जल्द ही इसको लागू किया जाएगा। हालांकि इसमें डेट नहीं बताई उन्होंने, लेकिन ये क्लियर कर दिया गया है कि जल्द ही OROP इंप्लीमेंट किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं आठवें वेतन आयोग में एक्सपर्ट की एक रिपोर्ट आई है। आठवें वेतन आयोग में सरकारी कर्मचारी, केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर्स के लिए बड़ी अपडेट है। नरेंद्र मोदी की सरकार आठवें वेतन आयोग का गठन 2026 में इसको लागू करेगी, लेकिन गठन की अभी घोषणा नहीं हुई है। एक्सपर्ट की माने तो 30% पेंशन आठवें वेतन आयोग के तहत बढ़ सकती है। इसमें जो फिटमेंट फैक्टर वो लग सकता है 1.92 फिटमेंट फैक्टर के आधार पर आठवें वेतन आयोग के तहत वेतन और पेंशन में संशोधन हो सकता है। मिनिमम पेंशन जो वेतन है वो अठारह हजार रुपए से बढ़कर चौंतीस हजार पाँच सौ साठ रुपए हो सकता है, ये एक्सपर्ट का मानना है। हालांकि जो इसमें न्यूनतम पेंशन के बारे में कहा गया है वो सत्रह हजार दो सौ अस्सी रुपए बढ़ सकती है, ये भी कहा गया है। तो ये एक्सपर्ट की राय है, अभी तक सरकार ने इसकी घोषणा नहीं की है। दूसरी बड़ी अपडेट है, एक पूर्व सैनिक जो कि सिक्योरिटी गार्ड का काम करता था, उसको मोर्से के विधायक मुयार के जो पीए हैं उन्होंने उनकी पिटाई कर दी। और बता दें जो पूर्व सैनिक हैं, ये पूर्व सैनिक वर्तमान में मोसी डिपो में सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी कर रहे थे।
जो एसटी बस में जा रहे थे, उसके बाद वहाँ पर एक विधायक जो कि देवेंद्र मुयार वहाँ पर आ गए और उन्होंने किसी कारण कंडक्टर से पिटाई कर की और उसके बाद वहाँ पर जो गार्ड थे उनकी भी पिटाई कर दी। गार्ड थे पूर्व सैनिक। इसके बाद पूर्व सैनिकों का हंगामा हुआ। पूर्व सैनिक संगठनों ने कहा है कि आरोपी को तत्काल गिरफ्तार करें, अन्यथा तीव्र आंदोलन होगा। सिक्योरिटी गार्ड और पूर्व सैनिक रहे सुनील जो हाके हैं के साथ विधायक देवेंद्र मुयार के जो सहायक हैं, जो पीए हैं, उन पर मारपीट के आरोप के बाद फेडरेशन, सैनिक फेडरेशन महाराष्ट्र ने इसकी घोषणा की है कि आंदोलन किया जाएगा, इनको गिरफ्तार किया जाए और ऐसे तत्वों को के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। एक बड़ी अपडेट आई है अग्निवीर को लेकर। सेना ने एक सर्वे साझा किया है। अग्निवीर का जो परफॉर्मेंस है वो जो परमानेंट सोल्जर हैं उनसे 30% ज्यादा है, अच्छा है। तो ये सेना की रिपोर्ट बताती है कि अग्निवीर अच्छा काम कर रहे हैं और जो परमानेंट सोल्जर हैं उनसे 30% अच्छा काम कर रहे हैं। और ये खबर तब आई है जब अग्निवीर का जमकर विरोध हो रहा है। क्या इसीलिए सरकार या सेना ने ये रिपोर्ट दी है? अगर अग्निवीर अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छा है, साथ में जो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं उनके सैलरी, पेंशन और अन्य बेनिफिट, सीएसडी, ईसीएचएस के बेनिफिट का भी ध्यान रखना चाहिए। जब वो परमानेंट सैनिकों से ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हैं तो उनके इन बेनिफिट को भी देखना सरकार और सेना की जिम्मेदारी है। उनको बराबर हक मिलना चाहिए, उनको शहीद का दर्जा मिलना चाहिए और साथ में उनके जो बेनिफिट हैं, परमानेंट सोल्जर से अच्छा काम कर रहे हैं तो उनसे अच्छे बेनिफिट भी मिलने चाहिए। दूसरी बड़ी अपडेट है, सरकार और सेना ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि दिल्ली सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने सोमवार को अपने शीर्ष जनरलों के साथ एक महत्वपूर्ण बैठक की है और उसमें कहा है कि जो सेना में बदलाव किए जा रहे हैं दो तक भारत को एक विकसित देश बनाने के लिए ऐसे बदलाव किए जा रहे हैं। और जो सेना प्रमुख ने ये कहा है, ये अग्निवीर को लेकर भी यही उनका कहना है कि सेना में जो बदलाव किए जा रहे हैं वो इसी को देखते हुए कि दो तक भारत विकसित देश की श्रेणी में आ जाए। दूसरी बड़ी अपडेट है, एजीआई का एक बड़ा अपडेट आया है। Army group insurance fund welfare scheme के तहत अब subsistence allowance scheme revised वेफ एक जून 2023, 1 जून 2023 से बारह हजार रुपए कर दिया है, जो कि पहले ये कम था, अब इसको बढ़ाकर बारह हजार किया गया है। इसके बाद हाउस बिल्डिंग अलाउंस एचबीए में बढ़ोतरी कर दी गई है। एचबीए ऑफ 80 लाख ऑफिसर के लिए, 35 लाख जेसीओ के लिए और 30 लाख रुपए ओआर के लिए ये इसकी घोषणा कर दी गई है। अगर आप घर ले रहे हैं, प्लाट ले रहे हैं या घर मेंटेनेंस कर रहे हैं तो आप इतना रुपए ले सकते हैं। एजीआई के थ्रू आप लोन के तहत ले सकते हैं। एजीआई की तरफ जो मिलेगा पैसा वो ओआर के लिए सात परसेंट, जेसीओ ओआर के लिए और ऑफिसर के लिए सेवन पॉइंट फाइव का इंटरेस्ट रेट आरओआई के तहत आप ले सकते हैं, यानी कि आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट सात परसेंट का भुगतान करना पड़ेगा। आप तीस लाख तक जेसीओ ओआर ले सकते हैं लोन। दूसरी इसमें और भी बातें कही गई हैं कि बाकी भी लोन ले सकते हैं। कन्वेंस अलाउंस, जैसे कोई फोर व्हीलर ले रहा है तो ट्वेंटी लाख ऑफिसर के लिए, टेन लाख जेसीओ ओआर के लिए इसमें लोन मिल जाएगा। और फोर व्हीलर के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए पच्चीस लाख ऑफिसर, पंद्रह लाख जेसीओ ओआर के लिए है। और इसके बाद आरओआई इसमें जो लगेगा, जो फोर व्हीलर लेंगे एट पॉइंट टू फाइव की लगेगा। और इसके बाद कंप्यूटर एडवांस सीपीए पीसीए के तहत पर्सनल कंप्यूटर एडवांस भी ले सकते हैं दो लाख, चाहे जेसीओ हो, ओआर हो या ऑफिसर हो। इसके लिए एट पॉइंट फाइव की आरओआई रेट ऑफ इंटरेस्ट कटेगा। इसके लिए कंटेक्ट नंबर भी है, आप कंटेक्ट कर सकते हैं। हालांकि इसका पहले प्रोसीजर थोड़ा कठिन था लोन लेने के लिए, लेकिन अब प्रोसीजर सरल हो चुका है, तो आप इनसे कंटेक्ट भी कर सकते हैं। ये कंटेक्ट डिटेल दी हुई है। बातचीत अगस्त 2024 में ये ये सारी जानकारी इसमें दी गई है, तो नए बदलाव हुए हैं एजीआई के ऊपर। अब बात कर लेते हैं, एक बड़ी अपडेट आई है नेपाल के विदेश मंत्री की भारत यात्रा के दौरान भारतीय सेना में नेपाली गोरखाओं की भर्ती फिर से शुरू होने की संभावना है। बता दें उनतालीस बटालियन जो है गोरखा बटालियन उनतालीस है, जिसमें पंद्रह हजार सैनिकों की कमी है। लगभग बत्तीस हजार सैनिक तैनात हो रहते हैं एट ए टाइम। अब इस समय लगभग सोलह सत्रह हजार ही सैनिक बचे हैं, जिसके कारण अब फिर से गोरखा की भर्ती हो सकती है। बता दें गोरखा रेजिमेंट के जवान भारत, ब्रिटेन और नेपाल की सेनाओं में हिस्सा ले चुके हैं और उसमें भर्ती होते हैं। दूसरी बड़ी अपडेट है, Job से लेटेस्ट अपडेट है, पूर्व सैनिक सिविल में भी बड़ी की ड्यूटी कर सकते हैं। ये NOTIFICATION पंजाब सरकार ने जारी किया है और उन सैनिकों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है जो सेना में बड़ी सहायक ड्यूटी करते हैं, अब सिविल में भी सहायक ड्यूटी कर सकते हैं। तेईस आठ दो हजार चौबीस से फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। सत्ताईस नौ दो हजार चौबीस तक फॉर्म भर सकते हैं। छब्बीस आठ दो हजार चौबीस से चौबीस नौ दो हजार चौबीस तक इसकी लास्ट डेट है। इसके लिए जो वैकेंसी निकली हुई है इसमें अलग-अलग कैटेगरी वाइज वैकेंसी है। जनरल एक्स सर्विसमैन की तेरह वैकेंसी है जो कि सहायक या बडी के तौर पर काम करेंगे। एक्स सर्विसमैन एससी के लिए चार वैकेंसी है, एक्स सर्विसमैन एससी तीन वैकेंसी है, ईएसएम बीसी के लिए चार वैकेंसी है, ये सहायक के लिए है। और सिक्योरिटी गार्ड की भी दूसरी वैकेंसी है, इसमें एक्स सर्विसमैन के लिए तीन वैकेंसी है और एक्स सर्विसमैन के लिए एससी के लिए एक वैकेंसी है। तो ये वैकेंसी पंजाब में निकाली हुई है, इसका NOTIFICATION मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो भी फॉर्म भरना चाहें भर सकते हैं। ये थी जानकारी इस video में, इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।